Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको LKG में बच्चों को इंग्लिश में आपको क्या पढ़ाना है उस चीज के बारे में बता रही हूँ। तो उसकी कॉपी हम तैयार करेंगे। तो आपको इस कॉपी में भी पहले आपको Nursery का रिवीजन कराना पड़ेगा कि बच्चे को क्या-क्या लर्न है और वो क्या-क्या भूल चुका है। तो आप देखा होगा आपने Nursery में बच्चा है A to Z capital simple वाली एबीसीडी सीख चुका होता है। तो आप उसकी कॉपी तैयार करके दीजिए, उसको कैसे तैयार करना है वो देखिए। सबसे पहले फ्रेंड आपको डेट जरूर मेंटेन करनी है। आपको डेट डालकर ये जरूर बताना है कि बच्चे को, चाहे बच्चा इस बात को नहीं समझ रहा है, लेकिन आपको बच्चे को ये बताना है कि बेटा ये डेट होती है, तो बच्चे को भी याद रहेगा। और बच्चा जब आगे नेक्स्ट क्लास में जाएगा और स्कूल में भी, तो वो उस चीज को याद रखेगा कि यहाँ पर हमें डेट मेंशन करनी होती है। कुछ जगह डेट का कॉलम यहाँ भी दिया रहता है, पर बच्चे को यहाँ लिखने में बहुत प्रॉब्लम आती है, तो स्कूल में भी टीचर यहीं पर लिख कर देता है। उसके बाद आप जब उन बच्चों को ये बताएँ कि ए टू जेड आपको लिखना है, तो आप उसको लाइन के अंदर ही लिख कर दें, ताकि बच्चे को भी पता रहे कि हमें कौन सी लाइन में क्या लिखना है। अगर मैम की राइटिंग अच्छी होगी तो बच्चा अपने आप राइटिंग अच्छी करेगा। अगर आप कचरा करके दे देंगे कॉपी में उसको और बहुत गंदा लिख देंगे तो बच्चा भी वैसे ही लिखने की कोशिश करेगा। तो आपने ए टू जेड लिख दिया है। सबसे मेन कारण ये होता है, कुछ पता है पेरेंट्स या कुछ टीचर क्या करते हैं कि बच्चों को ए टू जेड दे दिया तो बच्चे ने एक ही लाइन में घुसा घुसा के उसको ए टू जेड को टू या थ्री लाइन में ही कंप्लीट कर दिया, जो बहुत गंदा लगता है। तो आप क्या करिए, आप उसको एक एक डॉट लगाकर दीजिए कि A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. तो बच्चा इतना नीट एंड क्लीन वर्क करेगा और कॉपी देखकर आपको भी बहुत खुशी होगी कि बच्चे ने बहुत ही अच्छा वर्क किया है। तो आपको थोड़ी सी मेहनत ये अभी स्टार्टिंग में करनी पड़ेगी। ए टू जेड जब कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है कि बच्चे को ए टू जेड पूरा आता है, तो अगर छोटी एबीसीडी अभी नहीं आ रही है तो वो आपको धीरे धीरे स्टार्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि वो आपको LKG में ही सिखानी पड़ेगी स्मॉल लेटर्स। ठीक है, इसमें अब हम क्या कर सकते हैं कि ए टू जेड के बाद जब बच्चों को इतना आ गया है तो आप क्या करिए कि यहाँ पर जैसे आपने ये एप्पल की पिक्चर बना दी, आपने बॉल की पिक्चर बना दी, ठीक है, आपने एग की बना दी है, बीच बीच में मैं आपको छोड़ छोड़ के बता रही हूँ। F for fish, K for kite, L for lamb, U for umbrella, V for van, B for ball, ball हो चुका है हमारा। सी फॉर कैट और आप डी फॉर डॉल भी बना सकते हैं। ठीक है, अब आप यहाँ पे क्या कीजिए, बच्चों को लिख कर दीजिए कि ए आपने लिख दिया यहाँ पे ई, यहाँ पर F, K for kite, L for lion, L for lamp और लॉयन आपने जिसकी पिक्चर बनाई है लैंप की बनाई है तो आप लैंप लिखेंगे। U for umbrella, V for van, B for ball, C for cat and D for doll. अब देखिए बच्चा कितनी आसानी से मिला लेगा। बेटा ए से आपको पिक्चर मिलानी है तो A for apple, B for ball, E for egg, F for fish, K for kite, L for lamp, U for umbrella, V for van, C for cat and D for doll. ठीक है, तो ये आपने उसको Nursery लेवल का रिवीजन करवा दिया आपने कि आपने ए टू जेड लिखवा ली और वही पिक्चर आपने बनाकर सेम अल्फाबेट से उसको मैच करवा लिया। तो ये बच्चे को, और इसके अंदर आप कलरिंग जरूर करवाइएगा प्लीज। कलरिंग करने से क्या होता है, एक तो बच्चे को कलर करना आ जाएगा, आप सफाई से कलर करना सिखाइए, कलर आइडेंटिफाई हो जाएंगे और एक बच्चे को प्लस ये समझ में आ जाएगा कि ये कलर कौन सा है, ब्लू, ब्लू है, रेड है, येलो है, उनसे कलर करवाइए। बच्चे बहुत खुश होते हैं इसमें कलर करने में। तो ये आज मैंने आपको इंग्लिश के 2 पेज, जो Nursery लेवल का बच्चा है, जो LKG में गया है, उसको आपने रिवीजन करवा दिया कि ये, ये हमने उसको करा चुके हैं। तो आपको नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपको और बताऊंगी और हिंदी में भी बताऊंगी कि आपको बच्चे को क्या-क्या कराना है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Okay then, thank you, bye. मेरी वीडियो को please like, subscribe and share जरूर कीजिए। आई होप आप सब ये करेंगे। Please please, thank you for watching.